शनिवार याने की 20 अप्रेल को यूपी बोर्ड ने 10 वी और 12 बोर्ड परिक्षा का रिजल्ट जारी किया बता दे के इंडर्मीडियेट की परिक्षा में अम्रोहा की बेटी ने नाम रौशन किया है चात्रा ने 97.6 शून्य प्रतिशत अंक पाकर 12 की परिक्षा में उत्तर प्रदेश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है जिसके बाद परीजनों में बेटी को लेकर खुशी की लहर है उन्होंने मिठाई खिला कर छात्रा को बधाई दी इस दौरान काजल सिंख ने बताया कि सोशिल मीडिया से नहीं बल्कि पढ़ाई पर ज़्याद़ फूकस करने से उन्हें बारवी में इन अंको की प्राप्ती हुई सुनिए काजल सिंख का ये बयान सुचल मीडिया का कम यूज़ करे और एक टाइम बांद ले कि हमें इतने में से सोसल मेडिया करना और अच्छी बातों के लिए इस सोसल मेडिया करें और ज्यादा जो पढ़ाई पर फोकस करें आपके टीचर्स आपके पैरेंट्स इतना आप उम्मीद लगाए बैखे हैं तो उने पूर्या करना चाहिए ज़र इंगीनियर बनना चाहती हुए तो क्या अंदे इतना चाहती है उन इस प्रैंट को जो यह बहाने वाजी करते हैं कि अपना पढ़ाई पे ज्यादा फोकस रहने पिए इस कहने में तो आसा होता नहीं है पर अपना आपको चेक करते रहने चाहिए जैसे कि एक सबता के लिए कि हमने कबर किया कितना नहीं नाखिया और पिस對 TIME कि उसमें अगर हम कहीं भी पीच जा रहे होते तो पीचर इस बोलते कि उमढ़नीं कर रहे हो महनत करो अगल अगर आगे जाना है तो तो मैं चाहती हो कि मिल страшus है तो इस परब्तिने सब्सक्रार को मेनत कर कर कि आगे जो मेरा तपना था कि यूपी में आए कम से कम तो उसको इसने पूरा किया मैं बहुत गौर्बानवित अपने आपको महसूस कर रहा हूं कैसे आपने अपनी बच्ची को जड़ा है इसना आगे बढ़ाया क्या किया उसके लिए जो इसना वह मत्तब आज नाम रातिन कर पारेगी तर देखे ऐसा है जब मैं इसको पढ़ाता था तो मेरा प्रियासी रहता था कि यह किताब में वह प्रेशनों को ढूण रहें कि जो इससे नातों जो हलके प्रेशन होते हैं उनको तो बच्चा कभी भी कर लेता है लेकिन यदि हम हाड प्रेशनों पर अपना फोकस करेंगे जो कठेन परसन है तो उसको फोकस करने के बाद जो है हम उसको solve कर ले जाएंगे तो ताकि हमाने वाले समय में कोई किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी और हम टेस्ट जो रखें उसके तो टेस्टों को हमें solve करते रहना चाहिए और यदि हम टेस्ट पर लगातार अपनी पकड जाता हूं कि सभी बच्चे एक मन एक्चित हो करके अपने सलेवस पर फोकस बनाए रखें सोसल मीडिया से दूर रहें और जो उनके अध्यापक उनको सब्जेक्ट वाइस पढ़ा रहे हैं पर दे उसको जो है पर दे याद करके चलें यदि वो नहीं करेंगे ऐसा तो उनक झाल झाल